Hello guys, welcome back to my channel. और आप सब लोग कैसे हो? आई होप आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। हम सबकी इच्छा होती कि हमारे घर में एक स्टोर ज़रूर हो जहाँ पर हम जो वेस्ट सामान हमारा घर का हो हम वहाँ पे रख सकें। लेकिन होता है क्या है कि घर का जितना भी बेकार सामान होता है हम सोचते हैं आज नहीं तो कल इसका यूज़ हम करेंगे और हम रखते चले जाते हैं। उससे क्या होता है वो जगह भी बहुत ज़्यादा ऑक्यूपाई हो जाती है, हम उस जगह का भी यूज़ नहीं कर सकते, कर पाते हैं। और वो जगह भी, जगह के साथ साथ वो सामान भी हमारे पास कुछ ज़्यादा एक्सेस हो जाता है जिसको हम ना किसी को डोनेट कर पाते हैं या घर से निकाल पाते, और हमारे घर में वो जगह भी फालतू में ऑक्यूपाई रहती है। तो आज मेरे पास, मैंने इस रूम को store room बना रखा था, लेकिन store room के बजाय मैंने इसको study room में बच्चों के कन्वर्ट किया है। और मैंने कैसे किया है, कोई सामान मैं नई नहीं लाई जो घर में था और जो store room में पड़ा ही हुआ था, जिसको हम सोचते थे आज नहीं तो कल यूज़ करेंगे, उसको बस सही स्पेस पे सही जगह लगा दिया है। तो चलिए देखते हैं कैसे मैंने उसको उस जगह को ऑक्यूपाई किया है और कैसे store room को study room में कन्वर्ट किया है। तो चलिए टाइम वेस्ट ना करते हुए देखते हैं कैसे कर किया है। आप देख सकते हो कि मेरा ये रूम जो है मैंने इसको store room बना रखा था और इसमें काफ़ी सामान है। और जो भी हमारे घर में एक्सेस सामान होता है या कपड़े धुल के वॉश करके रखते हैं, सूख कर आते हैं, वो भी हम यहाँ पे रख देते हैं। हम सोचते हैं बाद में इसको तह के अलमा, अलमारी में लगाएंगे, लेकिन होता क्या, धीरे धीरे सामान इकट्ठा ही होता चला जाता है। ये जो एक्स्ट्रा गद्दा था हमारे पास उसको भी यहीं पे रख रखा था। कभी-कभी बच्चों का मन होता तो, तो नीचे बैठ के वो पढ़ लेते थे, लेकिन पढ़ने के बाद भी वो सामान उनको भी लगता था यहाँ पे तो store room है, तो वो बुक्स कॉपी जैसे भी होता था वो वैसे ही छोड़ के चले जाते थे। उससे रूम और ज़्यादा डिक्लटर लगता था। तो ये सबसे पहले मैंने अलमारी की साइड को चेंज कर लिया है और जो फोल्डिंग यहाँ पे रखी हुई थी उसको भी मैंने उसको बिछा दिया है। और आप देखिए, अगर आप ड्राइंग रूम में भी ऐसे फोल्डिंग डाल के कुशन लगा दिया जाए तो किसी का भी ड्राइंग रूम भी बहुत अच्छा लगेगा। अगर आपके पास सोफे नहीं है तो आप ऐसे भी अपने ड्राइंग रूम को सजा सकते हो। डस्टिंग ना होने के कारण टेबल में काफ़ी ज़्यादा स्पॉट पड़ गए थे, जिसको मैंने अच्छे से क्लीन कर लिया है और उसके बाद बेटी की जो भी बुक्स कॉपी हैं उनको लगा दिया है। और देखिए नीचे भी काफ़ी सामान उल्टा सीधा सब जो जहाँ पाते थे वो वहाँ रख देते थे। उनको भी लगता था, बच्चों को भी लगता है कि ये रूम तो यूज़ किया ही नहीं जाता। ये देखिए कितना सारा सामान है। लेकिन अभी देखिएगा आप जितना सामान है, मैंने कोई भी सामान हटाया नहीं, बस जो डोनेट करने वाला थोड़ा सा सामान था वो मैंने हटाया है।
और अब ये देख रहे हैं ब्लैक कलर का बैग, इसी में सारे कपड़े मैंने भर के और इस साइड लगा दिया है, जिससे ये बैग देखने में बुरा नहीं लग रहा और जितना एक्सेस सामान है वो साइड में हो गया। उसके बाद पूरा रूम को क्लीन करने के बाद फिर मैंने देखिए कितना अच्छा सेटअप किया। आपको देख के लगेगा नहीं कि, कि पहले वाला ये रूम है और आपको कैसा लग रहा है ज़रूर बताइएगा। जो बच्चों का कैसियो था, बुक्स था, कॉपी था, सब मैंने अच्छे से यहीं पे अरेंज कर दिया है। और उसके साथ ही बच्चों को बैग रखने के लिए भी एक स्पेस अब अलग से मिल गया है, जो हर बच्चा अपनी टेबल के बगल में रख सकता है। और कोई भी स्पेस हो, अगर हम उसको व्यवस्थित रखते हैं तो वो अपने आप में ही बहुत अच्छा लगता है और एक अच्छी सी वाइब्स भी आती है और देखने में भी सुंदर लगता है। और सबसे बड़ी बात, अपना मन भी बहुत खुश हो जाता है कि हर प्लेस को अगर हम अच्छे से अरेंज करके रखते हैं तो बहुत अच्छा लगता है। और इससे एक और अच्छी बात है कि बच्चों को भी सही जगह पे सामान रखने की हैबिट पड़ती है और उनको बोला जा सकता है कि जहाँ से आप सामान उठाते हो वहीं रखना है। तो बच्चे भी इसको फॉलो करने की कोशिश करते हैं और डिसिप्लिन की फीलिंग भी उनके अंदर आती है। और ये सीपीयू भी रखा हुआ है, अभी वो कंप्यूटर हमारा थोड़ा सा गड़बड़ हो रहा तो हमने हटा दिया। और ये फोल्डर आप जो पीछे देख रहे हैं कैसे हो कि ये दोनों मेरे बच्चों के फोल्डर हैं जिनमें मैप्स रखे हैं या कुछ पेपर उनके रखे हुए हैं, जो एक्स्ट्रा इधर उधर फैले हुए थे वो उनको मैंने एक बेटे का बना दिया और एक बेटी का। और ये देखिए बेटे के लिए टेबल अरेंज कर दी है, उसके सारी बुक्स कॉपी सब यहाँ पे आ गई और टेबल के बगल में ही वो अपना बैग भी रख सकता है। और उसने बाद में अपने सीपीयू और कंप्यूटर को भी बहुत अच्छे से अरेंज कर लिया था। ये वीडियो बनाने के बाद ही मैंने दूसरे दिन ही उसने अपना अच्छे से कंप्यूटर को भी अरेंज कर लिया था, क्योंकि उसको भी लगा कि हाँ इस रूम को हम अच्छे से अपना रूम बना सकते हैं और हर चीज़ को अरेंज करके रखेंगे तो और ज़्यादा खूबसूरत लगेगा।
और मेरे वीडियो में आपको कुछ भी अच्छा लगता है, किसी भी एंगल से अच्छा लगता है तो प्लीज़ एक थम्स अप ज़रूर दीजिएगा। और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और मिलते हैं एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Bye bye.